आज मैं आपके साथ पनीर की एक सब्जी की रेसिपी शेयर कर रही हो हम कडाई पनीर बनाते हैं चिली पनीर बनाते हैं शाही पनीर बनाते हैं लेकिन मैं आज आपके साथ पनीर लवंग लतिका की रेसिपी शेयर कर रही हो और यह सब्जी जितनी देखने में अची लगती है खाने में उससे भी कहीं ज़्यादा डेस्टी होती है मैंने इसमें कच्छे पनीर का यूज़ किया है आप चाहें तो इसे सेलो फ्राइए कर सकते है अगर आपको उची लगी तो प्लीज लाइक करें और अगर मेरे चैनल पर नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे आगे मेरे बनाने के लिए इसपाय करते हैं पनीर की एक बहुत ही रेस्टी और डिफरेंट सब्सक्राइब के लिए मैंने लिया है यह 200 ग्राम पनीर और इसके लिए हमें पनीर को बड़े टुकने में ही चाहिए दो टेबल स्पून काजू दो टेबल स्पून ल काजू दो मिक्सी मेक्शी में पीच इना पाउडर बना लेंगे काजू पाउडर बना लेनगे काजु अनल टे। आं बहुत है कि कदू कर लिए हैं अब और इसंगी मिक्स कर देंगे और थो और इस सब चीजें को एक साथ अच्क्यास कर लेंगे हैं उसके बाद हम निजू पनिर लिया था इसके थोड़े मोटे बोटे मोटे स्लाइस कर लेंगे शह इसμεं York बीज कर लेंगे और पनीर को कट करने की बाद में हम एक एक पनीर का स्लाइस लेते सेंगे और यह जो हमने मावे का मिशन बनाया था इस तरीके से इसके उपर सेट करेंगे दूसरे से कवर कर देंगे और यह सेंड्विजे से बना लेंगे कि यह 1 प्रेंग लेंगे तो इसमें अच्छे प्रिया हैं तो मैं यहां हैं हम आजाने खाए। एक साइट से रख देते हैं अब गैस अन करके गैस के ऊपर मैंने एक पैन रख दिया है और पैन के अंदर हम दो टेबल स्पून कुकिंग ऑल डाल देंगे जैसे ऑल गरम होता है हम पनी लवंग लती का बना रहे हैं इसलिए मैंने यह पांचे काली मिर्चे और पांचे लॉं प्याज को फूनते हुए आप तो आप लेम हाई रखें रख और प्याज हल्का सब भून गया है इसी समय हम इसमें तीं चार के लिए लहसं की डाल देंगे और अगर आप प्याजुन नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं दो मीडियम साइज के टिवाटर जिसे रखल और ज़ुदी और अच्छी कोई चाहा है आधर टीस्पूल हल्डी डालेंगे एक टीस्पून धनिया डाल देंगे एक टीस्पून लाल मिर्चें मिर्चे्टा अपने सबस्चेम कर सकते हैं थोड़ी सी जाँदह और मसालेक को एक अच्छी से भूनेंगे एक टेबल स्पून कोकोनेट पाउडर यानि गुले का बुरादर डाल देंगे इससे सब्जी थेक हो जाती है और खाने में ज्याद अची लगती है और मसाले अच्छे से भून गया है अब इसे थोड़ा से ठंडा कर लेंगे और उसके बाद इसे मिक्सी में बारी पीस कमते हैं और सेम पेंगो मैंने फिर सेगेस पर रख दिया है अब हम इसमे एक टेबल स्पून जितना देर गी डाल देंगे जीर को फूटने देंगे अब इसमें डालेंगे लंबाई में कटी हुई एक हरी मिर्च और एक लाल मिर्चे आप जाएं तो शिना मिर्च भी डाल सकते हैं और को सेकिन मिर्च को कुही में ने चला लिया है उसके बाद जो हमने मसाला पीसकी रखा था वो लाल देंगे मसाला को पुणने में ज्यादा दें नहीं लगी क्योंकि मसाला हमारा पहले से अच्छे से भूना हुआ है और जैसे ही मसाला अच्छे से भूनता है और उसमें आईल हमें बाहर दिखाई देता है यह जो मिश्चर हमारा बाज गया था मावे का और काजू बदाम का वो हम इसमें मिक्स कर देंगे बहुत ही अच्छी सी ग्रेवी तैयार हो गई है लेकिन अभी यह काफी गाड़ी लग रही है आप चाहें तो इसे पानी से और चाहें दूद के साथ इसे पतला कर सकते हैं ग्रेवी में अच्छा सो उबाला गया है अब हम इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे और उससे पहले हाथ से क्रेश कर लेंगे यह हमेट कसूरी मेथी है इसकी रेसिपि अगर आप देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रेप्शन बॉक्स में मिल सेगी करीब 3 मिट तक इसी तरीकी से पकने देंगे और ग्रेवी को बलते हुए आप 3 मिट हो गया है और अगर आप इसे और पतल्या करना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा पानी या दूद कुछ भी और डाल सकते हैं सब्जी को एक हलका मीरा टेस देने के लिए मैं इसमें टेमाटर सॉस दाल रही हूं एक टेबल स्पून जितना हम इसमें टेमाटर सॉस दाल देंगे इसे सब्जी को डेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है थोड़ा से कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और ग्रेवी हमारी अच्छे से तयार हो चुकी है और इसके बाद एक सर्व सब्जी बनकर तयार हो गई है यह सब्जी रोटी पराथे चावल सभी के साथ बहुत अच्छी लगती है और इसे बनाने में भी बहुत ही कम समय लगता है आप एक बार जरू ट्राइब करें और फीडबैक में मुझे बताएं कि आपको कैसी लगी अगर आपको अची लगी जिससे आने वाले वीडियो का नोटिमेशन आपको समय पर मिल जाएं और प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें आप लोगों के लाइक मेरे लिए बहुत जादा मायने लगते हैं और मुझे आगे वीडियो बढ़ने के लिए इंस्पार करते हैं करते हैं